तो प्यारे विद्यार्थियों, अगर मैं आपसे पूछूं कि केवल 3 दिन पढ़ करके क्या आप लोग अपने विज्ञान परीक्षा जो आपका होने वाला है उसकी तैयारी क्या आप लोग कर सकते हैं, तो आपका क्या जवाब होगा? आप लोग बताइए मुझे, क्या आप कर सकते हैं सच में केवल 3 दिन में विज्ञान परीक्षा का जो आपका पेपर होने वाला है इसकी तैयारी केवल आप 3 दिन में कर सकते हैं क्या? देखिए, तो अगर आप मुझसे पूछेंगे यह सवाल तो मैं आपको बिल्कुल बोलूंगा जी हाँ, बिल्कुल hundred percent, hundred and one percent आप विज्ञान की तैयारी केवल 3 दिन पढ़ करके आप कर सकते हैं। जी हाँ, वीडियो में आप अंत तक बने रहिए, मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा, उसके बारे में आपको सब कुछ समझाऊंगा कि कैसे आप तैयारी कर सकते हैं मात्र 3 दिन पढ़ करके आप किस तरीके से अपने विज्ञान सब्जेक्ट जो है आपका कक्षा 10 का जो विज्ञान का सब्जेक्ट है जिसका 4 अप्रैल का जिसको पेपर होने वाला है उसकी तैयारी आप कैसे कर सकते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, Mobile Par School चैनल पर आपको बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, बोर्ड परीक्षा कक्षा 10 विज्ञान टारगेट 70 में 70 हम लेके चलते हैं, आपको पता है। जी हाँ, इसके आगे हम आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है। देखिए, उम्मीद करता हूं आप लोगों का पिछले सारे बोर्ड एग्जाम जो आपने दिए वो बहुत ही अच्छे गए होंगे और best of luck for your next board examination. आपके जो आने वाले बोर्ड एग्जाम है वो भी आपके बहुत ही अच्छे जाएं। तो चलिए, ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि देखिए विज्ञान का जो सब्जेक्ट है 4 अप्रैल को इसका पेपर है। विज्ञान सब्जेक्ट के पेपर से पहले आपको काफी टाइम मिल रहा है तैयारी करने के लिए। तो उस काफी टाइम में मैं एक ऐसा आपका शेड्यूल लेकर के आया हूं, ऐसे वीडियो लेकर के आया हूं जिसको देखने के बाद आपके माइंड में एक क्लैरिटी आ जाएगी कि हमको किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए। तो मात्र 3 दिन में ही हम विज्ञान की तैयारी कर लेंगे। वैसे तो आपके पास 3 दिन से भी ज्यादा टाइम है, इसका डबल टाइम है आपके पास में। तो मैंने एक ऐसी वीडियो बनाई जिसमें कि उसका आधा टाइम में आप पूरी तैयारी कैसे कर सकते हैं, ये, ये चीज जो है आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए देखते हैं क्या चीजें हैं इसमें। देखिए डियर स्टूडेंट्स, क्या है, देखिए आपका जो बोर्ड परीक्षा होगा विज्ञान का, इसमें केवल एक सब्जेक्ट नहीं है। जैसे कि नाम मात्र का है science, S C I E N C, देखिए ये हो गया साइंस। अब देखा जाए तो इसमें कितने सब्जेक्ट हैं। देखिए साइंस में आपका क्या है, फिजिक्स है, ठीक है, साइंस में आपका फिजिक्स है, साइंस में ही आपका केमिस्ट्री है, ओके, साइंस में आपका केमिस्ट्री है, उसके बाद इसी में जो है आपका बायोलॉजी भी है। क्या है, बायोलॉजी। देखिए मतलब भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान, ये 3 विषय हैं। नंबर आपका 70 ही मिलेगा, पूर्णांक आपका 70 का ही रहेगा, लेकिन इसमें 3 विषय हैं, ठीक है। और इन 3 विषयों को जो ही देखिए इसमें 3 दिन भी आपका मिल रहा है। अगर आपका ऐसा रहता कि आपका जो है 1 तारीख को किसी चीज का पेपर सब्जेक्ट का खत्म हुआ, अगले दिन जो है 2 तारीख को सेम आपका विज्ञान का पेपर है, तब तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता, क्योंकि 1 तारीख से डायरेक्ट 2 तारीख के बीच में ज्यादा टाइम नहीं बचता आपको, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता आपको तैयारी करने के लिए। लेकिन इस बीच में आपको काफी टाइम मिल रहा है, लगभग आपके पास एक हफ्ते का टाइम है। कहने का मतलब ये कि 5 से 6 दिन का टाइम तो है डियर स्टूडेंट्स। देखिए 5 से 6 दिन का टाइम तो आपके पास में है अभी विज्ञान के पेपर की तैयारी करने के लिए, लेकिन मैंने केवल 3 दिन लिखा है। देखिए यहां पर जो है फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, आपको इनफ टाइम मिल रहा है तैयारी करने के लिए। देखिए जो साइंस की बुक होती है केवल एक बुक होती है, ऐसा नहीं है कि फिजिक्स की बहुत मोटी बुक है, केमिस्ट्री की बहुत मोटी है, बायोलॉजी की बहुत मोटी है। साइंस की एक पतली सी बुक होती है, बहुत मोटी भी नहीं होती है, जिसमें कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी होते हैं। बहुत ज्यादा आपका सिलेबस भी नहीं है class 10 में, नॉर्मल नॉर्मल से जो है आपके टॉपिक्स हैं, बहुत सिंपल से। अगर आप मन लगाकर बैठ करके पढ़ते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस तरीके से पढ़ाई करनी है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आप 3 दिन में ही विज्ञान परीक्षा की जो है तैयारी कर सकें। किस तरीके से आप पढ़ाई करेंगे तो कर सकते हैं। देखिए मैं आपको क्या बता रहा हूं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आपके पास 3 दिन है। अभी तो आपके पास देखिए टोटल देखा जाए तो आपके पास 6 दिन है, लेकिन ये जो 3 दिन है, लास्ट के 3 दिन जो बचेंगे, उसमें से अगर आप एक दिन फिजिक्स को देते हैं, एक दिन केमिस्ट्री को देते हैं, एक दिन बायोलॉजी को देते हैं, तो ये तो श्योर है कि इस पतली सी बुक जो मैंने अभी आपको बताया, इस पतली सी बुक में जिसमें कि तीनों चीजें समाहित हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इनकी इसका जो है कुछ नहीं तो फाइनली रिवीजन तो कर ही सकते हैं। इस पतली सी बुक के लिए आपको 3 दिन दिए जा रहे हैं। इस 3 दिन देखिए मैं आपको बता रहा हूं 3 दिन अपनी तरफ से। वैसे आपके पास जो टाइम है, आपके पास गोल्डन चांस है 6 दिन का है, तो अगर आप इस 6 दिन को यूटिलाइज करना चाहते हैं तो सभी में आप 2-2 ऐड कर लीजिए, तो ये इसका भी हो जाएगा आपका 2 दिन, इसका भी हो जाएगा आपका 2 दिन और इसका भी 2 दिन, मतलब 2 2 4 2 6, मतलब एक किताब के लिए आपको 6 दिन दे रहे हैं। और उस 6 दिन में से भी आपको करना क्या है, देखिए डियर स्टूडेंट्स 24 घंटे होते हैं। मैं आपको एक बार छोटा सा शेड्यूल बता देता हूं आपका। देखिए 24 घंटे होते हैं सबके पास दिन भर में। उस 24 घंटे में से ये मान के चलिए, देखिए नॉर्मल इंसान जो है 8 घंटे की नींद लेता है उसके लिए पर्याप्त है। मैं आपके लिए 9 घंटे की नींद मान के चल रहा हूं। 24 में से अगर आप 9 निकालते हैं फिर भी आपके पास 15 घंटे बचते हैं दिन में से। उन 15 घंटे में से अगर आप 5 घंटे को और निकाल देते हैं, जिसमें से आपका खाना पीना, फ्रेश होना सब कुछ आपका आ जाता है, थोड़ा बहुत रेस्ट करना, करना, खेलना कूदना सब कुछ 5 घंटे में आ जाता है। उसके बाद भी डियर स्टूडेंट्स आपके पास में टोटल 10 घंटे बचते हैं। इस 10 घंटे को अगर आप अच्छे से यूटिलाइज करते हैं, आप मुझे ये बताइए कि आपके पेपर से 2-3 दिन पहले क्या आप अपनी पढ़ाई के लिए इतना भी टाइम नहीं दे सकते? 24 घंटे में से केवल उसके आधे से भी कम टाइम देना है, क्या आप इतना भी नहीं दे सकते? देखिए तो ये तो श्योर है डियर स्टूडेंट्स, केवल देखिए 10 घंटे की तैयारी में जो है आप काफी अच्छा नंबर ला लेंगे, क्योंकि देखिए इस 10 घंटे की तैयारी में आप कुछ नहीं तो पूरा का पूरा एक बार रिवीजन कर डालेंगे किसी एक एक सब्जेक्ट को, एक एक टॉपिक को दे देकर, क्योंकि 10 घंटे बहुत होता है। आपको जब पढ़ाई करने के लिए बैठना है तो पूरा कंसंट्रेशन अपने बुक पे रखना है, जहां पर भी आप पढ़ाई कर रहे हैं सब कुछ आपको अपने टॉपिक पे रखना है, कहीं इधर उधर दिमाग नहीं भटकाना है। मेरा कहने का मतलब ये है आपको फोकस्ड होकर के पढ़ाई करनी है, बिल्कुल भी जो है इधर उधर आपको ध्यान नहीं भटकना चाहिए, इस तरीके से होकर के आपको पढ़ाई करना है। उसके बाद देखिए डियर स्टूडेंट्स, हर एक घंटे बाद आपको लगातार बिल्कुल नहीं पढ़ना है, हर एक घंटे बाद कम से कम 10 या 5 मिनट का आपको ब्रेक लेना है। कितना? 10 या 5 मिनट का आपको ब्रेक लेना है। मान लीजिए 10 घंटे, देखिए 10 घंटे आपको मान लीजिए दिन में से अगर पढ़ना है, उसमें से एक घंटे में से एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, उसमें देखा जाए तो 50 मिनट तक आपको अच्छे से स्टडी करनी है, बाकी के 10 मिनट आपको या फिर बाकी के 5 मिनट जो है आपको थोड़ा सा रिलैक्स हो जाना है, थोड़ा उठ के टहल लेना है, घूम लेना है, मुंह धुल लेना है, ताकि आप फ्रेश हो जाए, ताकि आप फिर से रिचार्ज हो सके पढ़ाई के लिए। मेरा कहने का मतलब ये है कि इस टाइम पे आपको सिर्फ और सिर्फ ज्यादातर ट्राई करना है, रिवीजन करिए दबा करके, और जितने भी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आप कहां से सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस, ऐसे तो आप सॉल्व करेंगे नहीं कहीं से भी कि अपना बुक उठा लिया, डीपली पढ़ना स्टार्ट कर दिया। पढ़ने का भी तो एक तरीका होता है ना। तो आपने अगर शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे, शॉर्ट नोट्स, देखिए शॉर्ट नोट्स जो आपने बनाए होंगे आप वहां से पढ़ सकते हैं, या फिर आप अपने क्वेश्चन बैंक से पढ़ सकते हैं। देखिए जो आपने नोट्स बनाए होंगे जिसमें कम से कम चीजें लिखी हुई हैं वही होता है शॉर्ट नोट्स, चाहे आपकी कोचिंग की हो चाहे कहीं की भी हो। जैसे आपका क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन बैंक हो गया आपका क्वेश्चन बैंक, क्वेश्चन बैंक में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप उनको कर सकते हैं। previous year question paper आप सॉल्व कर सकते हैं। और मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, रुकिए बता रहा हूँ। देखिए previous year question paper आप सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, आप model test paper dear students आप सॉल्व कर सकते हैं। ये सब चीजें ऐसी हैं जो कम टाइम बचने पर ज्यादातर लोग करते हैं। देखिए मैं आपको एक चीज बता दूं, चाहे आप previous year question paper solve करेंगे चाहे आप model test paper solve करेंगे, ऐसा तो है नहीं कि आपको हंड्रेड परसेंट सब कुछ आ जाएगा। अगर उसमें से कुछ चीजें बचती हैं जो आपको नहीं आ पाती हैं तो उन सब चीजों को जो है आप निकाल करके उसको शॉर्ट नोट से, चाहे अपने बुक से, चाहे कहीं से भी उसको आप ढूंढ करके उसका आंसर फिर से तैयार कर लीजिएगा, ताकि दोबारा वो क्वेश्चन अगर कभी आता है तो आप उसको छोड़े ना, उसको भूले ना। और भी एक तरीका है, जैसे कि आप YouTube videos के माध्यम से सबसे अच्छा पढ़ाई कर सकते हैं। देखिए अगर आप खुद बहुत अच्छा पढ़ना जानते हैं तो कोई बात नहीं, आप पढ़ सकते हैं इन सब चीजों से, प्रीवियस ईयर से, नोट्स से जो है और क्वेश्चन बैंक से, सब चीजों से। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा चीजें आप सीख सकें तो सबसे अच्छा माध्यम जो है यूट्यूब वीडियोज के माध्यम से आप पढ़ सकते हैं। जैसे कि हमारे चैनल पर जो वीडियोज अपलोड होती हैं उसमें सभी में आपके board exam की ही तैयारी करवाई जाती है, तो उनमें से सारे वीडियोज देख करके आप अपने सारे टॉपिक्स धीरे धीरे करके क्लियर कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स देखिए यूट्यूब वीडियोज के माध्यम से आप पढ़ेंगे, जहां पर आपको कम दिमाग लगाना पड़ेगा और सामने वाला जो टीचर रहेगा वो आपको बहुत ही अच्छे से समझा देगा। तो ठीक है, देखिए मैं ये नहीं कहूंगा आप केवल मेरे ही चैनल से पढ़िए, आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन जो है यहां पर आपको सारे कंटेंट अवेलेबल मिल जाते हैं तो आपको बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन हो जाती है। देखिए प्यारे बच्चों, मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि आप लोग साल भर बिल्कुल भी कुछ पढ़े ही ना हो और केवल दो चार दिन पढ़ करके आप एकदम से टॉप कर जाएंगे, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, ये जरूर कह सकता हूं कि आप लोग अगर नॉर्मल भी बहुत थोड़ा बहुत भी अगर आप जानते होंगे, थोड़ी बहुत चीजों को, थोड़े बहुत चैप्टर्स को अगर आप जानते होंगे अपने बुक से रिलेटेड, तो ज्यादा नहीं तीन चार दिन पढ़ करके आप टॉप तो नहीं कह रहा हूं, लेकिन तीन चार दिन पढ़ करके आप काफी अच्छा नंबर प्राप्त कर लेंगे, जिससे कि आप संतुष्ट हो जाएंगे। आप पासिंग मार्क्स देखिए, पासिंग मार्क्स बहुत ही नॉर्मल चीज है, पासिंग मार्क्स तो आपका कहीं नहीं जाएगा अगर आप थोड़ा सा भी मेहनत कर लेंगे। पासिंग मार्क्स तो आप अगर मेरे यूट्यूब चैनल से ही पढ़ रहे हैं, नॉर्मल भी कभी बार आप वीडियो देख लेते हैं, पासिंग मार्क्स तो आपको वैसे ही मिल जाएगा, इसको तो आपको टेंशन लेनी ही नहीं है बिल्कुल भी। आपको क्या करना है, आपको अच्छे से अच्छा नंबर प्राप्त करना है। इसके लिए अगर आप पहले से बहुत ज्यादा मेहनत करते हुए आए तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और अगर आप पहले से एवरेज भी रहे, क्या रहे, अगर आप पहले से एवरेज स्टूडेंट भी रहे हैं तो क्या करना है आपको, जो मैं आपको बताया कि जैसे कि आपका तीन सब्जेक्ट है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके पास वैसे टाइम तो आपका छह दिन का है, लेकिन मैंने तीन दिन भी मान के चला है, तो डेली जो है एक एक सब्जेक्ट को अगर एक एक टाइम दें, जैसे कि आज का सारा दिन मैं केवल फिजिक्स को दूंगा, ऐसे टारगेट लेके बैठ जाइए, शॉर्ट नोट से उठा करके पूरा एक बार रिवीजन कर डालिए, और मेरा यकीन मानिए आप कर डालेंगे। फिजिक्स का जो है ना दस घंटे बहुत होता है फिजिक्स के लिए, उसमें आप पूरा एक बार पढ़ सकते हैं, फटाफट से रिवीजन कर सकते हैं, क्योंकि आपने ऑलरेडी एक बार पढ़ रखा है। ऐसा तो है नहीं आप पहली बार देख रहे हैं, पहली बार आप टेंथ में आ रहे हैं, आपका board exam आ गया, काफी टाइम हो चुका है आए हुए, और अगर उसके बाद भी आपका तैयार ना हो तो आपके पास ये तीन दिन एक्स्ट्रा बचे रहेंगे, तीन तीन छह दिन होते हैं, मतलब कि छह दिन का समय है आपके पास में आप छह दिन में अगर सभी सब्जेक्ट को अगर दो दो दिन देते हैं, मतलब कि वैसे तो साइंस ही आपका एक सब्जेक्ट है जिसको आप लगातार छह दिन दे सकते हैं, उसके अंतर्गत भी अगर आप एक छोटा छोटा टुकड़ा निकाल लेते हैं, एक छोटा सा पार्ट उठा लेते हैं, फिजिक्स जो है फिजिक्स को दो दिन, केमिस्ट्री को दो दिन, बायोलॉजी को दो दिन, तो इस प्रकार से अगर आप देंगे तो बहुत ही अच्छे मार्क्स आप प्राप्त कर लेंगे अगर बोर्ड एग्जाम के टाइम पे अगर आप बहुत ही अच्छे से मेहनत कर लेंगे तो। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं जो मैं आपको समझाया हूं आपको समझ में आ रहा होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपना टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, जहां से आप PDF वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं, और हमने अपने वेबसाइट Mobile Par school डॉट कॉम का भी लिंक दिया हुआ है, वहां से आपको सारे PDF वगैरह अवेलेबल हो जाएंगे, वहां से आप अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। तो एक बार आप उसको डिस्क्रिप्शन में जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं आप लोगों के बोर्ड एग्जाम बहुत ही अच्छे जा रहे होंगे और आने वाले बोर्ड एग्जाम भी बहुत ही अच्छे जाएंगे। तो बस आप अपनी प्रिपरेशन करते रहिए अच्छे से हमारे यूट्यूब वीडियोस के माध्यम से और अपने नोट, नोट्स वगैरह के माध्यम से, जैसे भी आपको अच्छा लगे। तो मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।